Bollywood अभिनेता निर्देशक दीपक तिजोरी की माने तो शाहरुख खान, काजोल और शिल्पा शेट्टी स्टारर बाजीगर में पहले लीड हीरो के तौर पर उन्हें कास्ट किया गया था, लेकिन डायरेक्टर अब्बास मुस्तान ने स्क्रिप्ट शाहरुख खान को दे दी थी। दीपक ने यह खुलासा एक हालिया इंटरव्यू में किया है। दीपक तिजोरी ने खिलाड़ी में अब्बास मुस्तान के साथ काम किया है और उनके मुताबिक उन्होंने ही अब्बास मुस्तान को A kiss befor Dying के बारे में बताया था और इस पर फिल्म बनाने की सलाह दी थी। 61 साल के दीपक तिजोरी ने बताया कि अब्बास मुस्तान को उनका आइडिया बेहद पसंद आया था। उन्होंने इसे दीपक तिजोरी के साथ बाजीगर के नाम से बनाने का फैसला भी लिया था। दीपक तिजोरी के अनुसार मैंने एक किस बिफोर डाइंग देखी और अब्बास मुस्तान को पूरी स्क्रिप्ट सुना दी, उन्हें ये पसंद आई। उस वक्त मैं खुद के लिए बेहतर कर रहा था और मैंने कहा कि मैं बुरे इंसान का रोल करना चाहता हूं, क्योंकि the kiss before dying bad boy के रूप में मैट डीलन के बारे में थी। दीपक ने आगे कहा, उन्होंने मुझे बुलाया और कहा बनाते हैं ये फिल्म। उन्होंने लीड एक्टर के बारे में पूछा, मैंने कहा पूजा भट्ट डबल रोल कर रही है, वो दोनों बहनों का रोल निभाएंगी। उनके पास अपना डायरेक्टर था, लेकिन मैंने कहा नहीं, मेरे पास अब्बास मुस्तान है। दीपक ने इसके आगे कहा कि उन्हें उस वक्त झटका लगा जब पहलाज निहलानी ने उन्हें बताया कि अब्बास मुस्तान ने फिल्म के लिए शाहरुख खान को अप्रोच किया है और उन्होंने कोई और प्रोड्यूसर को ऑन बोर्ड ले लिया है। तिजोरी के मुताबिक बाद में उन्होंने शाहरुख खान से कहा कि जब अब्बास मुस्तान उन्हें फिल्म का ऑफर दे तो फिलहाल वो हाँ ना कहे। दीपक बताते हैं, जब मैं अब्बास मुस्तान से मिला तो उन्होंने कहा दीपक जी गलती हो गई, हम कंपनसेट करेंगे, हम साथ में भविष्य में काम करेंगे। बाजीगर 12 नवंबर 1993 को रिलीज हुई थी। फिल्म में शाहरुख खान लीड रोल में थे, जबकि उनके ऑपोजिट शिल्पा शेट्टी और काजोल की अहम भूमिका थी। फिल्म न केवल सुपरहिट रही थी बल्कि शाहरुख खान के लिए गेम चेंजर साबित हुई। फिल्म में जॉनी लीवर, राखी, सिद्धार्थ रे और दिलीप ताहिल जैसे स्टार्स ने अहम भूमिका निभाई थी। इस फिल्म के लिए शाहरुख खान को फाइनल करने से पहले अब्बास मुस्तान ने और बहुत से एक्टर्स से इस फिल्म को लेकर बात की थी, लेकिन नेगेटिव रोल होने के कारण कोई ये फिल्म नहीं करना चाहता था। इस फिल्म के लिए अक्षय कुमार, अरबाज खान, सलमान खान, अनिल कपूर जैसे एक्टर्स ने मना किया, तब जाकर फिल्म शाहरुख खान के पास पहुंची। हालांकि दीपक तिजोरी के इस खुलासे के बाद अब पता चला कि शाहरुख खान के अलावा दीपक तिजोरी भी वो एक्टर थे जिन्हें इस स्क्रिप्ट में दिलचस्पी थी। सलमान खान अपने अर्ली डेज में नेगेटिव किरदार नहीं करना चाहते थे, इसलिए उन्होंने फिल्म नहीं की, लेकिन अब्बास मुस्तान को एक सजेशन जरूर दिया कि फिल्म में एक मां का एंगल डालकर लीड हीरो के प्रति दर्शकों की सिंपैथी गेन की जा सकती है, ताकि विलन होते हुए भी लीड हीरो को एक सिंपैथी मिल जाए, और हुआ भी यही। इसमें कोई शक नहीं है कि शाहरुख खान को स्टार बनाने में इस फिल्म का बहुत बड़ा हाथ था, और अगर यही फिल्म दीपक तिजोरी ने की होती तो हो सकता है कि वो भी आज एक बड़े स्टार होते। लेकिन कहते हैं ना कि फिल्म इंडस्ट्री में मेहनत के साथ साथ किस्मत भी किसी के करियर के ग्रोथ में बड़ा रोल प्ले करती है। शायद दीपक की किस्मत में ये फिल्म और स्टार बनना दोनों ही नहीं लिखे थे। इसी प्रकार की तमाम जानकारी के लिए हमारे साथ जुड़े रहिए। नमस्कार।